यह पोयम मैंने बहुत टाइम पहले लिखी थी और इसमें मैंने टीनेजर्स का प्याग लिखा था और फिर मैंने इसको बंद कर दिया था बोला नहीं था क्योंकि हर कोई जानता है कि हाथ में दर्द ये गमों के पन्ने बिच्छा उन पर अपने जज़बात तिकती हूँ जिहां मैं वही हूँ जो हर बेवफा शक्स की आउकाद लिखती हूँ तो आज यह वाली पोयम आपको पसंद आईगी तो शुरू करते हूँ मेरी खुपसूर्ती को उसने उस दिन इस कदर सजाया था मेरी खुपसूर्ती को उसने उस दिन इस कदर सजाया था कि बिंदी लगाना भूल गई थी मैं तो उसने काले पैन से टीका लगाया था वो अक्सर दूर से ही देखता था मुझे तो सब ठीक था पर बात तो उस दिन बिगडी जिस दिन उसने सब के सामने मुझे गले लगाया था और मेरी खुबसूर्ती को उसने उस दिन इस कदर सजाया था वैसे तो बहुत सी गाड़ियां आती थी गली में मेरी वैसे तो बहुत सी गाड़ियां आती थी गली में मेरी पर आफ़त तो उस दिन आ गई जिस दिन उसने हॉन बजाया था कि अपने ही क्लास के लड़के नजर चुराकर चलते थे मुझसे क्योंकि उसने उन सबको मुझे उनकी भावी बताया था और मेरी खुबसूरती को उसने उसने इसकादर सजाया था और एक दोस्त का बदे था तो मैं ब्लेक ड्रेस में पहुची थी मुझे ब्लेक कपड़ों में देख वो तुरंट घर जाकर काला कुर्ता डालाया था मेरी खुबसूरती को उस दिन उसने इस कदर सजाया था शुक्रिया दानिश वो अकसर छुप छुप कर तोफे तो देता था मुझे वो अकसर छुप छुप कर तोफे भी देता था मुझे पर मेरा दिमाग तो उस दिन घुमा जिस दिन मुझे पायल देने के चक्कर में वो अपनी साइकल बेच आया था और मेरी खुबसूर्टी को उस दिन उसने इस कदर सजाया था अक्सर मुझे देखने के चक्कर में मार खाता था वो पर कयामत तो उस दिन आई जब मार खाते खाते भी मुझे देख वो मुस्कुराया था मेरी खुबसूरती को उस दिन उसने इसकदर सजाया था वैसे तो लोगों से मिलना जुलना जादा पसंद नहीं है मुझे पर उस दिन जाने क्यों अच्छा लगा जिस दिन उसने मुझे अपनी मां से मिलवाया था और मेरी खुबसूरती को उस दिर उसने इस कदर सजाया था हम साथ रहे या ना रहे ये तो अलग बात है हम साथ है या नहीं ये भी अलग बात है पर इन खुबसूरत पलों ने मुझे एक अलगी एहसास कराया था मेरी खुबसूरती को उसने हमेशा ही कुछ इस तरह सजाया था